स्वागत है आप सभी का एक एनो लाकर क्लासिस पर आज हम लोग जो है चतिस गड़ शाषन के द्वारा विभिन विभागों में कुछ वेकेंसी निकाली गई है सवीदा भरती है तो भी विग्यापन जारी किया है तो हम लोग देखेंगे कौन-कौन सभी भाग में सर्विस निकली है इसका डेट कितना है अन्तिम तिथी क्या है कैसे भरना है इन सारे चीजों पर डिसकस करेंगे योग्यता क्या चाहिए अगर आपको पास योग्यता है त ऐसे सर्विस किला आप अप्पलाई कर सकते हैं तो देखिए लेटर आपके सामने है विग्यापन आप देख रहे हैं तो इसमें बता दू मैं चलिए देखते हैं चतिस गड़ सासन खनीज साधन विभाग मंतराला महानदी भवन नयरायपूर के आदेश क्रवांक F7 2016 नयरायपूर दिनांग 23 मार्चर 2020 के तहत चतिस गड़ जिला खनीज संस्थान नयराज नियम 2015 के नियम 36 के उप नियम चार दوفर प्रदत शक्तियों को प्रयोग में लाते हुए चतिस गड़ जिला खनीज संस्थान नयाज है तो जिला जान्जगीर Metroid में स्विकृत पदों में सवीदा भरती तो याद रखे कि यह सविदा भरती हेतू है क्या सविदा भरती हेतू योग्य उम्मीद्वार से आवेदान पत्रा आमंत्रित किया जाता है आप देखिए आवेदान पत्र कारियाला है कहां जमक करना है। जावेगा, सविदा भरती है तुप पद्वार निम्रानुसार, तो देखी जाए क्या क्या पद है, इसको हम लोग देख लेते हैं, तो चलिए वेकेंसि तो निकली है, ये सविदा परधारित है, तो चलिए देखते हैं पद का नाम क्या है, विकास सहयाक, और इसका वेतन मान जन जाती में मुक्त एक सीट मतलब कुल मिला के दो सीट हुए अब देखिए इसके लिए यो ग्यता क्या चाहिए तो मानेतर प्राप्त जो है सिक्छर संस्थान या वी सुई दैला से इस नातक में नियुंतम 50% प्राप्ताग के साथ उत्तिर होना चाहिए तो देखिए क्या क अगर आपके पास योग्यता है तो आप इसे आवेदन कर सकते हैं अब देखिए इसमें क्या दिया है प्राप्त प्रतिसत पर सव अंकों का वेटेज देते हुए 50% अंक और शाक्षात कर 30 20 अंक एवं सासन किसी परजयों कारक्रम अधिकारी शमनवयक के रूप में प्रबंधन कारे में अनुभाव को प्रात्मितत दे जाएगी तो देखिए अनुभाव अधिक्तम जो है 20 अंक अनुभाव पर कितना है 20 अंक है पत्तेग पूर्ण वर्सक के लिए 4 अंक तो नेक् जाएगा मतलब आपको प्रस्तूत करना पड़ेगा जब आप अविदान फिल आप करेंगे अब देखते हैं यह आप देख सकते हैं यह पीडिएफ में भी हमारा टेलीग्राम गुरूप जॉइन कर ले जीगा है के नौलाकर सर्च करके उसमें पीडिएफ भी आप रोइड भत्ता पेंशन अन्य किसी पात्रतर नहीं दिया जाएगा तो चली यह तो आप देख लिए नेक्स्ट जो है इस तरह से यह जो सारे आपके जो नियम दीख रहे हैं इसे आप पीडिएफ में प्रोइड करा आपको वहां से देख लिजेगा नेक्स्ट देखते हैं जो अनिम कम्पूटर से निकलवा सकते हैं आपको फोटोग्राफ लगेगा और देखें यह आपका आवेदन है आवेदन को आप देख सकते हैं इस तरह से इस आवेदन में आपका नाम लिंग माता पिता इस्थाई पता जन्मति थी यह सब आपको फिल अप करते हुए यह सारा चीज आप जो है कम्पूटर से निकलवा करके भर सकते हैं तो यह आवेदन को हस्ताक्षर नाम पूरा नाम देखें अनुभा प्रमार पत्र आपके पास होगा तो यह अनुभा प्रमार पत्र भी आप क्या कर सकते हैं भर सकते हैं नेक्स्ट है हमारा यह राजनांद गाउं से नि निकला हुआ है यह जो विग्यापन ज़े आपके कब जारी हुआ है तो 11-10-2021 को अब चलिए देखते हैं यह क्या चीज के लिए है और कैसे आवेदन मंगाया गया है इसके लिए ग्यता क्या है कैसे हम आवेदन फिलब कर सकते हैं तो देखिए यह जो है सखी वन स्टाप में वन स्टाप सेंटर में परामर्स दातायों बहुत देशी कारे करता के रूप में व्यक्ति गत सिवा प्रदाता का कारे करने है तो पात्र केवल महिला आवेदकों के लिए वाकिन इंटर्विव आवजन किया गया तो देखिए केवल महिला आवेदकों के लिए है यह जो वा कित कारियों कर्तब्यों की निर्वहन के लिए दिनांग 29-10 तो याद रखेंगे आप लोग 29-10-2020 को वाकिन इंटर्वी को माध्यम से चैन की जाएगी इच्छुक महिला आवेदक निर्धारित दिनांग को प्राता हमतलब इसी तारिको 29-10-2020 तक 10 बजे से 12 बजे तक जीला का अधिकारी कारियाला महिलें बालू के आस्विभाग कलेक्टर प्रिसर राज नंद गावे निम्नांकित पदो हितु आवेदन पस्तुत कर पंजियन करा सकते हैं वाकिन इंटर्वीव जो है इंटर्वीव है उसी दिन दो पहर दो बजे आजित किया जाएगा तो नेक्स दे अधिक्तम आयू 45 वर्ष और सक्षडिक क्यों गयता क्या क्या चाहिए तो मनुविज्ञान समाज कार्य में इसनात कोत्तर महिलाओं के लिए विरुद्ध हिंसा में हिंसा से जुड़े मामलों में सास्की और सास्की संस्थाओं में कारे करने का कम से कम तीन वर्ष का अब चलिए देखते हैं नेक्स्त जो है उप्रोप्त पदों है तो सेवा प्रदाता की नियम और सरते ये जो है टेलिग्राम चाइन करके इसका भी पीडेच में आपको प्रोइड करा दूँगा वहाँ से आप देख लिजेगा ये सारे चीज दिया हुआ है आपके जितने भी नियम सरते हैं इसको आप पढ़ सकते हैं मैं तो आपको पता चल गए कितना पोस्ट खाली है क्या आपको आवेदन चाहिए वो जरूरी है और देखते हैं इसमें जो है आवेदन का प्रारूप देखते हैं चैन का माब दंड है इसे भी आप देख सकते हैं परावर्स दाता और बहुत देशी कारे करता के लिए चैन पक्रिया कैसी होगी तो इसमें भी देखिए जली देखते हैं वांचित निम्तम सैक्षिरिक योग्यता में प्राप्त प्रतिसत का सब अंकों का वेटेज देते हो अधिक्तम अस्य अंक प्रदान औरूप अनुभाव होने का पात्र तदो परान प्रत्यक वर्ष दो अंका अनुभाव अधिक्तम दस वर लिखित परिक्षा इसकिल टेस्ट साक्षात कार पर दस अंक निर्धारित रहेंगे तो इस तरह से आप देख सकते हैं प्रामर्स दाता के लिए है ये बहुत देशी कारे करता के लिए है इस तरह से दिया हुआ है अब चली देख लेते हैं हम इसके आवेदान ये देखिए आवेदान पत्र है इस आवेदान पत्र को आपको भरना है और आप भर के जो है इसको एप्लाई कर सकते हैं यह आधन दिया हुआ है इसे भी आप सेम टेलीग्राम से आप जो है पीडियेप में पीडियेप जो दिया हुआ है उससे आप जो है निकाल करके भर सकते हैं फिलब अब नेक्स देखते हैं कारियालाई जिला कौसल विकास प्राधीकरण दक्षिड बस् अब देखिए आपको याद रखना है स्वयम उपस्तित होकर निधारी तीथियम करनी समय में अवेदन आविदन आविदन किया जाता है मतब देखी आप स्वयम उपस्तित होकर भी आविदन जम्या कर सकते हैं अब देखें क्या क्या पोस्ट निकला हुआ है तो चलिए देखते हैं काउंसलर का दो सिट खाली है और ये जो है वितन मान मतलब मानदे कितना है इसका तो काउंसलर को मानदे अधिक्तम 750 रुपए प्रती काउंसलिंग दिवस के निधारित मतलब दर से भुगतान किया जाएगा और ये जो है माह में अधिक्तम 20 काउंसलिंग दिवस का आयोजित किया जाना है मतलब 650 रुपए जो है आपको काउंसलर को मानदे अधिक्तम 750 रुपए प्रती काउंसलिंग मतलब एक काउंसलिंग ओका 750 रुपए और एक महिना में कम से कम 20 काउंसलिंग बोल रहे हैं मतलब अधिक्तम 20 काउंसलिंग तो आप जोड़ सकते हैं 20 में 20 काउंसलिंग होगा तो 750 रुपया आपको पर काउंसलिंग के हिसाब से दिया जाएगा अब चलिए देखते हैं इसका नियुंतम सेक्षडिक योग्यता का है किसी विजह संकाय में सनातक उपाधी, में मनोविज्ञान समास स्वास्तर, मास्टर आफ सोसल वर्क, MSW, MBA उपाधी धारक को वरिता दिया जाएगा और बिंदु कर्मांक एक योग्यता होने पर प्रेरक रोजगार साहया ग्राम सचिव इत्यादी को काउंसलर के रूप में चैन किया जाएगा चलिए नेक्ष देखते हैं अब देखते हैं कारियाले जीला कौसल विकास प्राधिकरार दक्षेड वस्तर दंते वाड़ा चतित गड़ अभी हम लोग ने देखा इसको तो इस तरह से अब देखते हैं ये काउंसलर अब देखिए इसमें जो है पद नाम काउंसलर अभी हम लोग देख चुके अब पद संख्या कितना है तो दो है और इसमें जो है यो ग्यता भी देख चुके हैं आवस्यक देखिए नियम और सर्ते क्या क्या है तो आवेदा को 36 गड़ाज को मुल निवासी मतलब आपको मुल निवास प्रमाड पत्र सामील करना पड़ेगा आपके आवेदान पत्र में सलनगना करना पड़ेगा आवेदा की आयू 1 अक्टूबर 2021 की स्थिति में नियुनतम कम से कम 21 वर्स होना चाहिए अधिकतम 22 वर्स से धिक नहीं होने चाहिए अयू प्रमाड पत्र के लिए हाई स्कूल का या हअर सिकंडरे स्कूल कर मैत। निर्धारी इस्थान पर नविंतम स्वप्रमाडित मतलब अपना स्वयम का टेस्टेट करना है और फोटोचिप काना है आपके आधान पत्र में इस तरह से आप ये वाले जो दिया है और नियम सर्थे इसको आप देख सकते हैं टेलीग्राम में ये भी प्रॉइड हो जाएग आपका प्रॉइड करा दोंगो मैं वहां से आप देख सकते हैं क्या क्या और नियम सर्थे हैं अब यहां देखिए काउंसलर की चैन पर करिया क्या है तो इसमें जो है काउंसलर चैन के लिए अवेदक को निर्धारी सवग में से निमतम 37 अंग प्राप्त किया जाना निवा अब देखी counseling से संबंधी छेतर में कारे न उभाव, तो 5 वरसे का या अधिक अनुभाव में 50 रख, तीन वरसे अधिक में 3 रख, 2 वरसे अधिक में 20 रख, अधिक तम 50 रख तक, तो इस तरह से अब देखिए सक्षातकार के लिए, सक्षातकार के अधार प्रवापत रख 10 का इस तरह से एक, दो, तीन का टोटल ये अंक परदान किया जाए गया हाँ पर अब ये जो है आप टीप ये भी आप पढ़ सकते हैं टेलीग्राम में फ्रॉइट जब कराऊंगा तो उसमें से आप देख लिजेगे सारे चीजों को आपको क्या-क्या क्यार करना है हमको जानक पत का नाम किस पधेत को आधन कर रहे हैं आप उसका नाम लिखेंगे आपका नाम इस तरह से यहाँ फोटोचिप करेंगे और इस तरह से यह जो है इस आवेदन को भी आप टेलीग्राम में जब मैं फ्रॉइट कराऊंगा तो उससे जो है आप निकलवा सकते हैं से और यह आपका पाउती है तो इस तरह से आपके पासगार गता है तो नेक्स्ट जो है हम देखेंगे दंते वाड़ा से दंते वाड़ा में क्या निकला है दक्षिड बस्तर दंते वाड़ा से और नेक्स्ट आउर देखेंगे राजनान गावं में भी कुछ भी कैसी निकल उसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे तो चली देखते हैं ये जो है ये आपके 309 2021 का है और देखते हैं वाकिन इंटर्व्यू सुचना ये कहां से निकला है कारियाले मुख्य चिकिस्सा एम स्वास्थ अधिकारी जीला दक्छिल बस्तर दंते वडा 36 गड़ जीला साधननीती 2018 में दिये गए निकला स्वास्थ मिशन जीला स्वास्थ समीती जीला दक्छिल बस्तर दंते वडा 36 गड़ के अंतरगत विभिन रीक्त सवीदा पदो है तो वाकिन इंटर्व्यू विग्यापन की सुचना प्रकासित किया गया है तो याद रखेंगे ये जो वि प्रकासित किया जाएगा तो देखेंगे कब तक करना है और इसमें क्या बोला है कि पोस्ट, रजिस्टर, सधारार पोस्ट यान ने किसी माध्यम से प्राप्त आयदनों को सुविकार नहीं किया जाएगा तो देखिए अब देखते हैं क्या क्या पद निकले हुए हैं चली रेखते हैं पद का नाम है यहाँ पर देख सकते हैं एक जो है दिव्यांग जन हेतु आरक्षित पद है मतलब दिव्यांग जन हेतु एक पोस्ट आरक्षित की अगया है एस्टी में है यह भी तो इस तरह से है सैक्षडिक योग ग्यता में देख सकते हैं आप यहाँ दिया हुआ है BMS, BHMS, BUMS, डिग्री यह और ंपर वाकिन इंटर्व्यू दिननांग तो वाकिन इंटर्व्यू दिननांग जो है 21,10,221 है तो यह डेट है आपका आप देख सकते हैं, नेक्स्ट Hej नेक्स्ट जो है आपका साइचिएट रिक नर्स तो देखें साइट की अट recording नर्स में जो है आपके एक पोस्ट है यह इसका जो वेतन है 31,500 है और इस तरह से आप देख सकते हैं इसके लिए 22,000-22,000 वाकिन इंटर्वी का डेट है और इसके लिए यह ग्याता यहां से आप देख सकते हैं MSC, Psychiatric Nursing EOM, BSC Nursing के साथ Diploma इसमें दिया Psychiatric Nursing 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 Council में Registered होना अनिमार रहा है कि साथ 2 वर्ष मानसिक स्वास्त हस्पताल अत्वा क्रिनिक कारे में करने का अनुभाव भी मागए गया है वांचित क्या है तो यह Diploma in Community Mental Health को प्रात्मिकतर दी जावेगी Next देखते हैं आप देखिए यहां पर दिया है Psychiatric Social Worker इसका साथे 22 जारतन का है और इसका जो वेतन है और यहां पर आप देख सकते हैं इसके लिए क्या क्या योग्यता है M.Phil Psychiatric Social Work यदि योग्यता ना होने की दसमे Master of Social Worker इसको भी माननेता दिया जाएगा दो वर्ष का मानसिक स्वास्था हस्पताल या क्लिनिक में अनुभाव ही होना चाहिए इसका डेट क्या है तो 23-10-2021 है आप इसको और अच्छे से अध्यन करने के लिए टेलीग्राम में हमारा इसका पीडियेप प्राप्त कर सकते हैं दो पोस्ट खाली है और यह 21,000 रुपया पितान है इसका और इसका वाकिन इंटर्वी डेट है 25-10-2021 नेक्स्ट जो है ब्लॉक मैनेजर डेटा तो देखी ब्लॉक मैनेजर डेटा यह टू पोस्ट है यह भी 21,000 इसमें भी है आपका और इनका जो डेट है यह 26-2021 है अब यह जो है यहां से आप देख सकते हैं यहां से आप देख सकते हैं क्या के गयता चाहिए तो इसमें ग्रेजुएशन 55% एंड पीजी डिस यह मंगा है और यह तो फिर कह रहा है कि ब्लॉक मैनेजर अकाउंट्स के लिए बीकॉम मिनमाम 55% प्लस वन यर कम्प्यूटर डिप्लिमा यह मंग रहा है और पीजी डिस यह नेक्स देखते हैं एकाउंटेंट एनेचेम एक पूस्ट है 18,000 इसका वेतान है और यह इसके लिए क्वालिफिकेशन का है बीकॉम मिनमाम 55% प्लस वन यर कम्प्यूटर डिप्लिमा मतलब PGDCHP भी मांग रहा है और 25 दस 2021 इसका लाउस डेट है मतलब वाकिन इंटर्विडेट है और देखिए नर्सिंग आफिसर भी है तो नर्सिंग आफिसर में 7 पोस्ट है 7 पोस्ट है 16,500 इसका वेतन है प्रतिमा और इसके लिए BSC नर्सिंग और G&M कोर्स ये आपके क्या है क्वालिफिकेशन है और इसका वाकिन इंटर्विडेट है 27,10,2021 नेक्स डेखते हैं स्टाफ नर्स स्टाफ नर्स के लिए 16 जा प्रतिमा 6 पोस्ट है रिक्त है इसमें वाकिन इंटर्विडेट 28,10,2021 BSC नर्सिंग और G&M कोर्स ये भी वही योग्यता है जो आपके 7 के लिए है नेक्स देखते हैं 9, टेक्निकल असिस्टेन आडियो मेट्रिक तो देखिए इसके लिए 15,000 है प्रतिमा और ये जो है वाकिन इंटर्विडेट 29,10,2021 डिप्लोमा इसके लिए योग्यता क्या है यहाँ देख सकते है डिप्लोमा इन क्या है येरिंग लेंग्वेज जेनरे स्पीच फ्राम RCI ये अब देखते हैं नेक्स टेन टेक्निकल असिस्टेन इसके लिए एक पोस्ट है और पंदर हजार प्रतिमा वेतन इसका वाकिन इंटर्विडेट है 30,10,2021 और इसके लिए योग्यता ये है डिप्लोमा इन ट्रेनिंग क्या है यंग डिफ एंट हेरिंग हैंडिकाप्ट तो अब नेक्स देखने हैं ब्लॉग सुपर्वाइजर तो देखें ब्लॉग सुपर्वाइजर वीएसबी ये टू पोस्ट खाली है और इसके लिए 21,000 प्रतिमा वेतन है अब इसके लिए देखें योग्यता क्या मग है तो BSC बायोलाजी में मग है और इसका वाकिन इंटर्वीटेट है 11,000 इसका चली ये देखते है नेक्स देखते है सिनियर ट्रीटमेंट सुपर्वाइजर तो ये जो है एक पोस्ट खाली है इसमें और 18,500 प्रतिमा वेतन है इसका वाकिन इंटर्वीटेट है 21,000 इसके लिए आप qualification देख सकते हैं यहाँ पर दिया हुआ है इसको आप डेटियल में देख लिजेगा टेलिग्राम गुरुप से इसका पीडियाप से देख लिजेगा नेक्सट देखते हैं कैंस लर ब्लड ब्लैंक तो देखए कैंस लर ब्लरड ब्लैंक के लिए एक पोस्ट और इसमें 12,000 प्रतिमाफेतन इसका वाकिन इंटर्वी डेट है 3.11.2020 इसका भी कॉलिफिकर्शन आप यहां से देख सकते हैं अब देखिए इसमें जो है ये आपके वाकिन इंटर्वीव दिशा निर्देश दिया गए इसमें तो देखिए पत करमांक 1,2,1 से लेकर 1,2,3,6,7,8,9,10,11 हेतु अब क्या करना है प्राता इसमें टाइम दिया है 11 बज़े से 12 बज़े तक हो गई सलंगन आवेदन पत्र में भरी हुई भरी गई पूर्ण जानकारी के साथ भर्थियों का पंजयन होगा तो इस तरह से आप पूरा सारव डिटेल देख सकते हैं यहां से यह पूरा दिया हुआ है यहां तक यहां तक के अब देखी दो में देख सकते हैं पतकरमांग 4-5-12 हेतु ये वाला जो दिया है ये फालो होगा ये 54 बजे से 5 बजे और ये 5 बजे से तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं यहाँ से देख सकते हैं टेली ग्राम कूप से इसका योग्यता क्या चाहिए कैसे करना है 25,000 या उससे कम हों तो ये अनुसुचित जाती दिव्यां, अनुसुचित जंजाती महिला इनके लिए 100 रुपया और अगर मान्दे 55,000 से अधिक है तो उसके लिए इस वर्गा के लिए 200 रुपया, अंद्पिछर वर्गा के लिए 200 रुपया, आवेदन पत्र का प्रारूप इसे आप का करेंगे टेलीग्राम में जब आपको पीडे फुरॉइड होगा तो आप कंप्यूटर से निकलवा सकते हैं और इसी को जो है आवेदन पूरव फिलव करके आप क्या कर सकते हैं अप्लाई कर सकते हैं